Hey guys welcome to my channel मैं हूँ रिचा। जैसा कि आपको पता है, मैं Germany में रहती हूँ और यहाँ की लाइफ एंड स्ट्रगल से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ। बट आज का वीडियो लाइफस्टाइल से रिलेटेड है। Yes skin care hair care से रिलेटेड है। सो, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि बालों की देखभाल कैसे करें। अगर आपके बाल ग्रे हो रहे हैं Hairs ग्रे हो रहे हैं तो उसके लिए क्या कर सकते हैं। सो let's start आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि बालों का आप घर पे कैसे केयर करो, ठीक है? DIY क्या क्या है, जिससे अगर आपके बाल ग्रे हो रहे हैं तो वो है ना कलर्ड हो जाएँ और बालों को ज़्यादा हार्म भी ना हो। आप में से बहुत लोग मेरे से पूछ रहे थे इंस्टाग्राम पे भी मुझे बहुत सारे डीएम आ रहे थे कि ना आप अपने हेयर्स के लिए क्या करते हो पोस्टपार्टम के बाद भी आपके हेयर्स है ना सही हो गए, पहले इतने अच्छे नहीं थे। हाँ सच में जब मैं <laughs> Germany शिफ्ट की थी मेरे हेयर्स काफ़ी ड्राई हो गए थे और आप पूछो मत मैंने क्या क्या एक्सपेरिमेंट किया था। मतलब जितने एक्सपेरिमेंट्स थे हाईलाइटनिंग हो स्ट्रेटनिंग हो हेयर कट हो, सब कुछ मैंने कर लिया। मतलब अब मेरे को रिग्रेट नहीं है कि मैंने ये नहीं किया, वो नहीं किया, मैंने सब कर लिया। बट है ना, सुबह का भूला शाम को घर आए तो उसे भूला नहीं कहते, वो मेरे साथ हुआ है, ठीक है, मैंने सब कुछ कर लिया। अब मैं ज्ञान दे रही हूँ कि बालों को अच्छा कैसे करते हैं, क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस है, मेरे हेयर्स काफ़ी डैमेज हो गए थे। फिर मेरे को समझ में आया कि ये सबसे बेटा कुछ नहीं होने वाला है, आपके बाल तो ख़राब हो रहे हैं और जैसे जैसे आपकी एज होते जाएगी हेयर्स और भी गंदे होते जाएंगे। सो बेटर है कि आप है ना घर को वापस आ जाओ और अपने हेयर्स की केयर करना स्टार्ट कर दो जैसे आप इंडिया में करते थे। सो, मैंने स्टार्ट किया। ऑनेस्टली पहले प्रेगनेंसी में मेरे को स्मेल बहुत आता था तो बहुत सारी वॉमिटिंग ये वो तो <laughs> अलग ही चैप्टर है, उसको छोड़ देते हैं। सो, उस टाइम पे नहीं पॉसिबल था। फिर पोस्टपार्टम था, उसमें recovery and all and then सब कुछ नया था तो काफ़ी टाइम चला जाता था, समझ नहीं आता था। और फिर है ना बहुत सारे चेंजेस बॉडी में भी आ रहे थे, हार्मोन्स में चेंजेस सेटल डाउन हो रहे थे। सो Hair-fall अगेन बहुत सारा स्टार्ट हो गया। एंड then मैंने नोटिस किया कि मेरे हेयर्स जो हैं वो काफ़ी ग्रे हो रहे हैं यहाँ पे एंड then यहाँ ईयर के पीछे। तो मेरे को समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ। ऑनेस्टली मैंने इतना आ, मतलब तांडव मचाया था तो मेरे को मन नहीं था कि है ना वापस से मैं कलर करूँ अभी फ़िलहाल। ठीक है, एक टाइम आता है कलर करके अगर आपको बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है, फिर तो करो आप। और फिर लेकिन है ना आपको अच्छा नहीं फील हो रहा है, ठीक है, दो दिन अच्छा लग रहा है, तीसरे दिन अच्छा नहीं लग रहा है, तो फिर वो रिवर्सिबल नहीं होता है। बालों को जितना डैमेज करना है वो आप कर चुके हो कलर करके। सो फिर बाद में रिग्रेट करने से क्या फ़ायदा, आपका मन बहुत नहीं है तो मत करो, मन है तो कर लो, ठीक है। <laughs> उसके बाद फिर आप देखो क्या कर सकते हैं। सो, मैंने किया एंड then अभी मुझे नहीं करना था कलर वगैरह, और इतने भी ज़्यादा ग्रे नहीं हो गए थे। देखो ग्रे हेयर्स बुरे नहीं होते हैं, जब तक कि आप कंफर्टेबल हो वो अच्छे हैं, बट you know मैं कंफर्टेबल नहीं थी। मेरे को ना ग्रे मीन्स पूरे ग्रे चाहिए फिर, ठीक है, एटलीस्ट एटी नाइन्टी परसेंट तो ग्रे चाहिए ही चाहिए। मैं बुढ़ी होना चाहती हूँ, हेयर्स ग्रे मतलब मुझे दिखाना है, बट ऐसे नहीं है कि चार ग्रे हैं एंड then वो नहीं, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। अब जिसको अच्छा लगता है अच्छी बात है, मुझे नहीं लगता। सो, मैंने सोचा ठीक है घर पे कुछ ट्राई करते हैं। फिर आ, बहुत सारे वीडियोस मैंने देखा एंड then मैं सोची कि मैं क्यों ना वो सारी चीज़ें ट्राई करूँ जो मैं पहले करती थी इंडिया में जब मैं थी, हेयर केयर जो भी करती थी रूटीन वो स्टार्ट करूँ। तो स्ट्रगल स्टार्ट हुआ एंड then यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको मिलती है, कुछ चीज़ें नहीं मिलती है। सो वो भी आपको देखना होता है Germany में आप कहाँ पे ढूंढ सकते हो। इंडियन स्टोर में भी सारी चीज़ें एक टाइम पे नहीं मिल पाती है। अब एक सामान के लिए आप है ना इंडियन स्टोर जाओगे फिर चार जगह जाओगे, ऑनलाइन का भी ऑप्शन है बट उसमें भी लिमिट होता है, डिलीवरी फ्री डिलीवरी है ना, फोर्टी यूरो फिफ्टी यूरो का कोई परचेज आप करते हो तब। अब आपका सामान है दस यूरो का, ज़बरदस्ती आप चालीस यूरो का सामान पूरा कर रहे हो, उसमें भी एक जगह आपको सब कुछ नहीं मिला, फिर कहीं और जाना है तो हसल हो जाता है फिर। तो मैंने सोचा ठीक है पहले देखती हूँ जा कर के इंडियन स्टोर में क्या क्या अवेलेबल है। सो मैं गई, मुझे बहुत बेसिक सा चाहिए था, बस हीना चाहिए था, ठीक है। बाकी इंग्रेडिएंट्स तो ठीक है समाव घर में होता है हमारे, हम मैनेज कर लेंगे। सो मैं हीना लेकर के आई, हीना के साथ आ, मेथी, फेनुग्रीक, वो मतलब आप उसके बारे में जितना बोला जाए उतना कम है। और मुझे लगता है मैं जितने लोगों को मैंने बताया सबको सूट ही करता है, ऐसे शायद ही कोई लोग होंगे जिनको वो सूट नहीं करता है। और हेयर्स को you know इतने स्ट्रेटनिंग कर देंगे, जो टेक्सचर है ना वो कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा, शाइनी स्मूदी हेयर्स हो जाएंगे। सो, मैं क्या करती हूँ, आप स्क्रीन पे देख सकते हो, जो हि, हीना होता है उसको तो भिगाना होता है, बट उससे पहले मैं ना फेनुग्रीक को पहले ग्राइंड कर लेती हूँ, उसका है ना पाउडर बना लेती हूँ एंड then उसको सेपरेट रख देती हूँ, ठीक है। अब हीना के लिए क्या करते हैं, पहले बीट रूट, इसके लिए क्या क्या चाहिए वो मैं बता देती हूँ। पहले आपको बीट रूट चाहिए और फिर है ना आपको फेनुग्रीक चाहिए और चाहिए आपको दो अंडे। अगर बाल अंडे नहीं लगाते हो then it's okay, लगाते हो तो सही है। सो, बस इतना ही चाहिए। कॉफ़ी बहुत लोग उसमें यूज़ करते हैं बट है ना कई बार क्या होता है अगर आप टेन डेज़ फिफ्टीन डेज़ में बार बार यूज़ कर रहे हो ही ना तो कॉफ़ी है ना हेयर को ड्राई कर देता है। कई लोगों का नहीं करता, कई लोगों का कर देता है। सो बीट रूट में कलर जो आना है वो आ जाएगा, कलर की टेंशन नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है आठ से दस घंटे है ना हीना को भिगोना है। सो, पहले बीट रूट को क्या करना है, उसको क्रश कर लेना है अच्छे से। उसके बाद है ना अगर दो बीट रूट है तो उसमें से एटलीस्ट दो से तीन ग्लास वाटर दे करके बीस पच्चीस मिनट है ना उसको बॉईल करना है। जब तक कि वो एक कप पानी बचेगा तब तक आपको बॉईल करना है। वो हो गया, वो हल्का ठंडा हो गया, मीन्स कि है ना आप फिंगर डाल के देखोगे, अगर आपको आप टॉलरेट कर पा रहे हो then सही है। उसमें हीना डाल करके पहले उस पानी को अच्छे से क्लीन कर लिए, छान लिए एंड then उसमें हीना डाल के मिक्स किए और फिर है ना उसको हम सुबह तक रहने देंगे। अगर रात में आप भिगो रहे हो तो आठ दस घंटे के लिए छोड़ दोगे ढक के। अब सेपरेट दूसरी तरफ आ जाते हैं, क्या करना है दूसरी तरफ है ना आपका जो मेथी है उसमें से है ना पाउडर बन चुका है वो हल्का सा मतलब आधा कप पानी अगर एक स्पून आप लेते हो वन स्पून लेते हो आ, मेथी का पाउडर तो उसमें से आपको है ना आ, पानी आधा कप दे करके एक दो घंटे भिगो देना है वो हो गया। एंड then जब आप अप्लाई कर रहे हो उस टाइम पे आपको एग डालना है। उससे पहले नहीं डालना है क्योंकि वो फिर आ, सही नहीं होता मेरे को सही नहीं लगता। मैं अपना बता रही हूँ अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। अच्छे से मिक्स करना है लगाने से पहले बहुत ज़्यादा मिक्स कर लो उसमें लंप नहीं होना चाहिए। एंड then उसकी थिकनेस आपको चेक कर लेनी है बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं हो बहुत ज़्यादा है ना पतला नहीं हो अदरवाइज़ वो टपकते रहेगा फिर सही नहीं होता इधर उधर लगते रहेगा। और मैं रिकमेंड करूँगी है ना आप ब्लैक क्लोथ्स पहन के अप्लाई करो ताकि वो अगर गिर भी रहा है तो कपड़े ख़राब नहीं होंगे। ठीक है? तो आप अप्लाई करो दो से तीन घंटे रहने दो उसके बाद नॉर्मल आप वाटर से वॉश कर लो फिर ऑयल अप्लाई करो and then shampoo that's it आप देखोगे ये ऐसा है ना इंस्टेंट तो आपको समझ में आएगा डिफरेंस बट आपको बहुत अच्छा डिफरेंस देखना है, बहुत अच्छा है ना कलर देखना है हेयर्स का तो दो से तीन बार अप्लाई करो आप। दो वीक में एक बार अप्लाई करो, सही रहेगा हेयर के लिए भी, ग्रे हेयर गायब हो जाएँगे, दिखने बंद हो जाएँगे। और ऑनेस्टली जब से मैं ट्राई कर रही हूँ तब से मुझे नए ग्रे हेयर्स तो नहीं दिख रहे हैं और वो भी गायब ही हो गए हैं। सो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। बाय बाय।